जब भी हम Minoxidil लगाना स्टार्ट करते हैं और अराउंड 80 परसेंट बंदों को रिज़ल्ट मिल भी जाता है, मगर अगर हमारे एग्जिस्टिंग बाल ही पहले से ही सफ़ेद हैं और हमको रिज़ल्ट Minoxidil या कुछ अदर हेयर ट्रीटमेंट यूज़ करने के बाद मिला है तो क्या हमको Minoxidil लगाने के साथ साथ या कोई भी ट्रीटमेंट लेने के साथ साथ hair colour, hair dye, hair bleach या कोई भी अदर केमिकल ट्रीटमेंट बालों को वापस काला करने के लिए लेना है या नहीं? क्योंकि हमें डर भी लगता है कि क्या मालूम आ, ये chemical treatment hair colour use करने के बाद हमारा बाल जो हैं, एग्जिस्टिंग बाल जो हैं, वो उनका कलर तो चेंज हो जाएगा जैसे हमको चाहिए, लेकिन रिज़ल्ट हमारा जो मिला है Minoxidil से वो ख़राब ना हो जाए। अगर ये डाउट आपके मन में रहता है, Minoxidil यूज़ भी करते हैं, अगर ये डाउट रहता है तो भाई लोग आज का वीडियो पूरा ज़रूर देखें, बिकॉज आज के वीडियो में आज आप लोग का वो डाउट क्लियर होने वाला है। नमस्कार भाई लोग, बहुत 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 स्वागत है आपके अपने show stop hair fall soon में। चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही है, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर। भाई लोग अगर डायरेक्टली आंसर पे जाएं तो there are two points which we guys have to note जब भी हम हेयर ट्रीटमेंट ले रहे हैं, जैसा Minoxidil लगा रहे हैं, हेयर वाइटलाइजर लगा रहे हैं या हेयर लोशन लगा रहे हैं, इसके साथ साथ हम अपना बालों में कलर करते हैं या ब्लीच लगाते हैं या कोई केमिकल ट्रीटमेंट लेते हैं जिससे बालों का कलर चेंज हो जाए, तो पहला इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि जब भी हम ये कलर लगा रहे हैं वो टाइम में हमारा स्कैल्प साफ हो। अगर रात में लगाया है तो हमारा स्कैल्प पूरा साफ होना चाहिए before using this hair colour, hair dye, hair bleach, क्योंकि अगर Minoxidil रेसिड्यू या कोई भी हेयर लॉस ट्रीटमेंट का रेसिड्यू रह जाता है हमारे स्कैल्प में, उसके ऊपर अगर हम हेयर ब्लीच करते हैं, कलर लगाते हैं या कोई केमिकल ट्रीटमेंट लेते हैं जिससे बालों का कलर चेंज हो जाए, तो जो रेसिड्यू रहा है उसके कारण और कलर आ गया उसके ऊपर, तो हमारे बालों में, स्कैल्प में ईचिंग बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसको अवॉइड करना का एक ही ऑप्शन है कि हमेशा हमारे स्कैल्प को साफ रखना है before using this hair colour. और दूसरी पॉइंट जो हमको रिमेंबर करना है, हमें याद ही रखना है कि भाई आ, हमारा स्कैल्प कोई भी colour, hair colour, hair dye use करने के बाद कुछ टाइम के लिए टेम्पररी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है।
तो इसके लिए ही हमें एक टाइम का Minoxidil लगाना या कोई भी हेयर लॉस ट्रीटमेंट लगा रहे हो आप तो उसको स्किप करना है। Because हमारा स्कैल्प बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो चुका है, उसके ऊपर और आप हेयर लॉस ट्रीटमेंट लगा रहे हो, वो भी सम एक्सटेंट केमिकल ही है। तो उसको स्किप ही करना है, नहीं तो हमारा स्कैल्प में बहुत ज़्यादा रेडनेस बढ़ जाएगी, ईचिंग बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, हेयर फॉल इंक्रीज भी हो सकता है because ये हमारा स्कैल्प कुछ टाइम के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है। अगर आप वंस अ डे लगाते हैं नाइट टाइम में तो आपका प्रोसेस रहना चाहिए कि मॉर्निंग को उठे, स्कैल्प साफ किया शैम्पू से, ब्लीच किया या आपने hair dye लगाया है वो लगाया, फिर नेक्स्ट टाइम का आपको Minoxidil स्किप करना ही है। अगर ट्वाइस अ डे लगाते हैं मॉर्निंग में भी और नाइट टाइम में भी, तो मॉर्निंग में ट्राई करें, स्किप करें, बालों को साफ करें, फिर डाई लगाएं। और इवन नाइट टाइम में भी आपको Minoxidil या कोई और ट्रीटमेंट लगाना स्किप करना है, because हमारा जो स्कैल्प है वो सेंसिटिव रहता है अराउंड 24 से 48 आवर्स तक। तो ट्राई करें कभी भी जब भी डाई लगाया है आपने, वो डे प्लस नेक्स्ट डे भी आप दो टाइम स्किप करना ही है Minoxidil लगाना। क्यों? हमको कोई ज़्यादा हेयर लॉस नहीं चाहिए दोनों यूज़ करने के साथ साथ। तो भाई लोग, I hope मैंने आज आपका ये आंसर क्लियर कर दिया हो कि क्या मुझे हेयर लॉस ट्रीटमेंट के साथ साथ हेयर कलर, hair dye या कोई अदर केमिकल ट्रीटमेंट जिससे हमारे बाल का कलर चेंज हो जाए यूज़ करना है या नहीं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो ज़रूर शेयर करें, सब्सक्राइब तो आपने किया ही हुआ है। चलें भाई लोग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।